Hello friends, welcome to you Fitter Techno channel. तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको जो है बताने वाले हैं सिंपल मेट्रिक माइक्रोमीटर के बारे में। यहाँ पर प्रैक्टिकल बेसिस इसको समझेंगे कि यह माइक्रोमीटर है क्या, इसका उपयोग क्या है, इसकी एक्यूरेसी क्या होती है, इसके सभी भागों के बारे में जो है प्रैक्टिकल बेसिस बताएंगे। यहाँ पर अभी तक हम लोग जो है थ्योरिटिकल पढ़ते थे, लेकिन यहाँ से जो है प्रैक्टिकल बेसिस समझेंगे, जिससे आपको जो है सारे कन्फ्यूजन आपके क्लियर हो जाएंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन करिएगा। तो देखिए, यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है फ्रंट में आपके, ये हमारा सिंपल मैट्रिक माइक्रोमीटर है। यहाँ पर इस जो है बॉक्स में हमको क्या मिल जाता है, एक सिंपल जो है मैट्रिक माइक्रोमीटर मिल जाता है और उसके साथ साथ जो है एक हमें सी स्पैनर मिल जाता है, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। तो इसको मैं रख देता हूँ थोड़ा सा साइड में सी स्पैनर को। सबसे पहले हम जो है अपने माइक्रोमीटर के बारे में बात करते हैं। तो ये जो हमारा माइक्रोमीटर है होता है, तो ये आउटसाइड माइक्रोमीटर है, जो मैंने आपको दिखा मैं दिखा रहा हूँ आपको, ये हमारा आउटसाइड माइक्रोमीटर है। यदि बात करें इस मीट्रिक माइक्रोमीटर के एक्यूरेसी की, तो यह 0.01 मिलीमीटर की एक्यूरेसी देता है और ये किसी भी वर्क पीस के बाहरी माप को लेने में प्रयोग किया जाता है और ये जो है सूक्ष्म मापी यंत्र के अंतर्गत आता है। ठीक है, यह जो है अनेक रेंज में उपलब्ध होते हैं, जैसे 0 से 25 मिलीमीटर, 25 से 50, 50 से 75, ऐसे जो है 25 मिलीमीटर के क्रम में बढ़ते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, ये इसकी जो एक्यूरेसी है फ्रेम में मिल जाता है। क्या दिया गया है, 0.01 मिलीमीटर एंड 0 से 25 मिलीमीटर इसकी रेंज है। यानी इस माइक्रोमीटर के द्वारा हम जो है 0 से लेकर 25 मिलीमीटर के बीच की माप जो है ले सकते हैं। अब बात कर लेते हैं इसके सभी पार्टों के बारे में। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर देते हैं। यहाँ पर जैसे ही हम ओपन कर देते हैं तो यहाँ पर सबसे पहले हमें ये वाला भाग मिल जाता है। ठीक है, तो ये हमारा जो है कास्ट आयरन का भाग बना होता है, जो कहलाता है फ्रेम। ठीक है, सी टाइप का बना होता है, ये फ्रेम कहलाता है और इसी पर माइक्रोमीटर की एक्यूरेसी और माइक्रोमीटर का रेंज अंकित होता है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं, ये यहाँ पर क्या दिया गया है, 0.01 मिलीमीटर इसकी एक्यूरेसी है और यह 0 से 25 मिलीमीटर वाला माइक्रोमीटर है। ठीक है, ये वाला भाग हमारा क्या कहलाता है, ये वाला भाग हमारा एनविल कहलाता है, जो मेजरिंग फेस के अंतर्गत आता है, और ये वाला हमारा स्पेंडल कहलाता है। ठीक है, और यहाँ पर ये हमारा लॉकिंग स्क्रू है। ये क्या करता है, इसका वर्क होता है कि जब हम कोई माप सेट कर लेते हैं तो उसको लॉक करने के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे मैंने यहाँ पर कर दिया तो ये लॉक हो गया। ठीक है, तो इस तरह से इसका प्रयोग किया जाता है। अब इसको हम ओपन करेंगे तो ओपन नहीं होगा। नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर ओपन कर देते हैं जिससे सभी भाग दिखाई दें।
ठीक है। तो यहाँ पर हमको जो है थोड़ा सा ब्लर आ रहा है, वन मिनट, ये वाला भाग जो है क्या कहलाता है, ये वाला भाग हमारा स्लीव या बैरल कहलाता है। क्या कहलाता है, स्लीव या बैरल, जिस पर ऊपर साइड जो जीरो, पाँच, दस, पंद्रह, बीस मिलीमीटर में दिख रहा है, ये हमारा क्या कहलाता है, मेन स्केल कहलाता है। और इसके जो नीचे सब डिवीजन मिल रहे हैं, मेन स्केल को जो विभाजित कर रहा है वह सब डिवीजन कहलाता है। यहाँ पर ये जो भाग है ये हमारा क्या कहलाता है, थिम्बल का बेवल घेरा कहलाता है। जैसा कि देख सकते हैं यहाँ से जो है इसको बेवल किया गया है और ये जो है ये थिम्बल कहलाता है। और थिम्बल में जो यहाँ पर मतलब ग्रेजुएशन की जाती है ये जो है क्या कहलाता है, हमारा थिम्बल स्केल कहलाता है। यहाँ पर इस भाग पर जो है नर्लिंग कर दी जाती है, जैसा कि देख सकते हैं। यहाँ पर नर्लिंग क्यों की गई है, नर्लिंग की जाती है ताकि हम इसको जो है शीघ्रता से इसको ओपन या क्लोज कर सकें, ठीक है। उसके पीछे हमको क्या मिल जाता है, यहाँ पर ये देखिए, ये हमको मिल जाता है रैचेट। ये क्या वर्क करता है, जैसे मान लीजिए हम किसी भी वर्क पीस की मेजरिंग कर रहे हैं तो जब समान दबाव लग जाता है, सही दबाव लग जाता है, उसके बाद ये चट चट की आवाज़ करने लगता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं अपनी उंगली को जो है इसमें फंसाता हूँ, ठीक है, उंगली के माप लेता हूँ, तो जब सही दबाव लग जाएगा तो कैसे चट चट की आवाज़ करेगा आपको ये दिखाता हूँ, ठीक है। अब यहाँ पर हमारी उंगली जो है सही दाब पर आ चुकी है, ठीक है। अब हम यहाँ से जो है टाइट करेंगे इसको, तो जब सही दबाव आ जाएगा तो ये चट चट की आवाज़ करने लगेगा। जैसे अभी सही दबाव नहीं आया हुआ है, अब देखिए यहाँ पर सही दबाव आ गया तो ये चट चट की आवाज़ जो है करने लगा, ठीक है। तो जब सही दबाव आ जाता है तो ये हमारा जो है चट चट की आवाज़ करने लगता है, यानी ये जो है समान दबाव लगाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब नेक्स्ट बात करें तो इसका स्पेंडल जो होता है ये वाला भाग, इसमें जो है आउटसाइड थ्रेड कटी होती है और यहाँ पर हमारे स्लीव के अंदर जो है इनसाइड थ्रेड कटी होती है, और इन्हीं दोनों के थ्रेड के माध्यम से ये नट और बोल्ट के सिद्धांत पर वर्क करता है। यानी जो हमारा ये माइक्रोमीटर है यह जो है नट और बोल्ट के सिद्धांत पर वर्क करता है। क्लियर। और यहाँ पर जो चूड़ी कटी होती है इसको मैं दिखा देता हूँ थोड़ा सा ओपन करके, तो इसमें जो चूड़ी कटी होती है वह हमारी सिंगल स्टार्ट थ्रेड कटी होती है, ठीक है। यहाँ पर देखिए ये जो है मैंने ओपन कर दिया। अब देखिए ये हमारा आ, जो है स्पेंडल है, ठीक है। तो उसके यहाँ पर क्या है, आउटसाइड थ्रेड कटी हुई है, ठीक है। ये क्या है, हमारा आउटसाइड थ्रेड कटा हुआ है, जिसकी जो पिच होती है वह 0.5 मिलीमीटर होती है। आपको दिखाई दे रहा होगा, थोड़ा सा क्लियर कर देते हैं, ब्लर ना आए।
ठीक है। तो यहाँ पर आउटसाइड थ्रेड कटी हुई है और सिंगल स्टार थ्रेड कटी हुई है, ठीक है। और इसकी जो पिच होती है वह 0.5 मिलीमीटर होती है। तो जब सिंगल स्टार थ्रेड है तो इसकी पिच और लीड इक्वल हो जाएंगी। अब बात करते हैं हम स्लीव के, तो स्लीव के अंदर भी इसी तरह से जो है थ्रेड कटी होती है। जैसा कि यहाँ से मैं ब्लर हटा देता हूँ, जिससे अब देखिए यहाँ पर जो है इंटरनल थ्रेड कटी हुई है। अब ये जो हमारा स्पिन ये स्लीव है तो ये हमारा क्या कार्य करता है, नट का कार्य करता है, और जो स्पेंडल है ये बोल्ट का कार्य करता है, ठीक है। जैसा कि आप देख पा रहे हैं फिगर में, तो यहाँ पर इसको जो है इस तरह से फिट कर दिया जाता है, ठीक है। तो इसको मैं फिट कर देता हूँ। अब इसके ग्रेजुएशन के बारे में थोड़ा सा जो है डिस्कस कर लेते हैं कि ग्रेजुएशन क्या होता है, कौन सी डाटम लाइन है, कौन सी मेन स्केल है, डिटेल से डिस्कस कर देते हैं। उसके बाद आपको जो है एक हम माइक्रोमीटर में जो शून्य त्रुटि होती है उसके बारे में जो है डिस्कस करेंगे, प्रैक्टिकल बेसिस डिस्कस करेंगे, जिससे आपको कंफ्यूजन नहीं होगा। तो देखिए यहाँ पर ये जो पड़ी लाइन आपको दिख रही है ये क्या है, ये हमारी जो है डाटम लाइन कहलाती है। ये जो सीधी लाइन हमारी होती है यह डाटम लाइन कहलाती है। और किसी को, कुछ माइक्रोमीटर होते हैं कि ऊपर जो है मेन स्केल और सब स्केल दोनों जो है ऊपर ही होती है, लेकिन यहाँ पर क्या किया गया है, मेन स्केल ऊपर है और इसकी सब स्केल नीचे दी गई है, ठीक है। और ये जो हमारी स्लीव या इसे बैरल बोला जाता है, दोनों में से कुछ बोल सकते हैं। तो इसमें जो आ, अंकन होते हैं उसे मेन स्केल कहा जाता है, ठीक है। और इसकी जो एक्यूरेसी की बात करें तो 0.5 मिलीमीटर। देखिए इसको क्या कर रहा है, थोड़ा सा जूम करके दिखाता हूँ। अब देखिए यहां पर क्या कर रहा है ये, थोड़ा सा वन मिनट ब्लर आ जा रहा है, थोड़ा दूर से करते हैं। हाँ, अब देखिए यहाँ पर क्या कर रहा है ये कि जैसे यहाँ से ये हमारा जीरो है, फिर उसके बाद पहली लाइन है, ठीक है, तो उसके नीचे वाली लाइन को देखेंगे कि इसको बीच से ये क्या कर रही है, डिवाइड कर रही है, इसलिए इसकी जो एक्यूरेसी मानी जाती है वह 0.5 मिलीमीटर मानी जाती है। क्लियर। अब बात करें थिम्बल स्केल की, थिम्बल डिवीजन की, तो यहाँ पर देखिए कि इसके बेवल घेरे में जैसे यहाँ पर आपको क्या दिख रहा है, जीरो लाइन दिख रही, जैसे जैसे आप आगे की ओर बढ़ते हैं, ठीक है, 25, 30, 35, 40, 45, उसके बाद जीरो आ जाते हैं, तो इसको जो है 50 बराबर भागों में बांटा गया है। तो जब ये एक राउंड पूरा कंप्लीट करता है तो कितना आगे बढ़ता है, 0.1 फाइव मिलीमीटर आगे बढ़ता है। और यदि हम 0.5 मिलीमीटर को 50 से डिवाइड करेंगे तो प्राप्त जो हमारा मान होगा वह 0.01 मिलीमीटर होगा। इसीलिए बोला जाता है कि हमारे थिम्बल स्केल की जो ग्रेजुएशन होती है उसके एक भाग का मान 0.01 मिलीमीटर होता है। अब आपको कंफ्यूजन हो रहा होगा कि जब हम इसको एक राउंड कंप्लीट करते हैं तो ये 0.5 मिलीमीटर ही आगे क्यों बढ़ता है, कम ज़्यादा क्यों नहीं होता। तो आपको क्लियर कर दें कि इसके जो आ, मतलब थ्रेड कटी होती है वो सिंगल स्टार थ्रेड कटी होती है और इसकी जो पिच होती है वह 0.5 मिलीमीटर होती है। क्लियर? तो इसलिए जो है इसको जो जब एक राउंड कंप्लीट करते हैं तो ये 0.5 मिलीमीटर आगे बढ़ता है। क्लियर? तो एक भाग का मान जो है थिम्बल स्केल के एक भाग का मान जो होता है वह 0.01 मिलीमीटर होता है। अब यहाँ पर बात कर लेते हैं लॉकिंग स्क्रू की। तो लॉकिंग स्क्रू लॉक करने के लिए कोई भी डाटा हम माप लेते हैं उसके बाद वो ख़राब ना हो, जैसे हम यहाँ पर माप लिए और फिर कुछ देर पर रखना हो तो वो आगे पीछे हो सकता है, लेकिन उसको जो है लॉकिंग स्क्रू के माध्यम से उतने में ही लॉक किया जा सकता है। नेक्स्ट बात करेंगे एनविल और स्पेंडल के बारे में। तो एनविल और स्पेंडल का यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कुछ थोड़ा सा अलग तरह का दिखाई दे रहा होगा। तो ये मेजरिंग फेस कहलाते हैं और इसको जो है कार्बाइड की टिप से बनाया जाता है। ठीक है, क्यों बनाया जाता है कि जब बार बार हम माप लेते हैं तो यदि जिस मटेरियल से ये बना होगा, ये हमारा माइक्रोमीटर जो होता है वो क्रोमियम स्टील से बना होता है। ठीक है, और यदि इसको जो है हम मेजरिंग फेस इसके कार्बाइड से नहीं बनाते हैं वहाँ पर, तो क्या होता है कि हार्ड मटेरियल नहीं होने के कारण जो है ये धीरे धीरे घिस जाया करते हैं और जब घिस जाया करते हैं तो वहाँ पर जीरो एरर होया करती है। ठीक है, तो उससे बचने के लिए इसे हार्ड मटेरियल से इसके मेजरिंग फेस बनाए जाते हैं। क्लियर हो गया? तो यहाँ पर जो है लगभग लगभग सभी डाटा हमने क्लियर कर दिया कि कौन सा क्या कहलाता है। नेक्स्ट पार्ट में हम जो है इसके रीडिंग के बारे में जो है डिस्कस करेंगे कि इसको पढ़ना कैसे है और इसकी जीरो एरर कैसे निकालना है, तो उसके बारे में जो है अगले वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों यदि आप चाहते हैं कि हम इसका अगला वीडियो आपको प्रोवाइड करें तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको इससे जो इन्फॉर्मेशन दी गई है वह आपको अच्छी लगी या नहीं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching and bye bye.